दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल tec civil में। दोस्तों यहाँ आप देख रहे हैं कि यहाँ पीवीसी टाइल जो होती है, pvc flooring आप यहाँ प्लैंक देख रहे हैं और pvc vinyl flooring जो कि कारपेट की तरह आता है, यानी पूरा रोल आता है, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं। ये तीनों चीज़ मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि अगर पीवीसी के आप टाइल जो टाइल पैटर्न में है वो आप लगाते हैं तो आपको कितना खर्चा पड़ता है, मटेरियल और लेबर। फिर कारपेट के फॉर्म में जैसे यहाँ आप देख रहे हैं कि लगाया गया है, अगर आप इसको इंस्टॉलेशन करवाते हैं अपने घर में तो लेबर और मटेरियल के साथ इसका आपका कितना घर में लगाने का खर्चा आता है। साथ में दोस्तों इसका एडवांटेज क्या है मैं पूरी डिटेल में वीडियो में आगे बताऊंगा, तो वीडियो एंड तक देखिएगा। दोस्तों आप जैसा कि देख रहे हैं कि यहाँ पे PVC vinyl flooring यहाँ पे लगाई गई है पूरी। ये आप रूम देख रहे हैं, ये पंद्रह बाई यहाँ पे बीस का कमरा है, यानी कि तीन सौ स्क्वायर फीट के रूम में यहाँ PVC vinyl flooring की गई है। और दोस्तों ये PVC vinyl flooring का फ़ायदा ये होता है कि ये पीवीसी होता है तो अगर आप इस पर पानी का पोंछा मार देते हैं या पानी गिर जाता है तो इसका फूलने और सड़ने का कोई चांस नहीं होता है। वहीं अगर आप वुडन फ्लोरिंग करवाते हैं तो आप जानते हैं कि उस पर पानी अगर आता है तो वो फूलने लगता है, वहाँ से फटने लगता है। तो PVC vinyl flooring में ये फ़ायदा होता है कि ये आराम से दस से बारह साल कहीं नहीं जाने वाली है। ये बहुत ही अच्छा और टिकाऊ चीज़ है। और वहीं बहुत जगह देखा जाता है कि लोग दुकान में या घरों में या बहुत सारे इंडस्ट्री में लोग कारपेट बिछवा देते हैं, तो कारपेट जो होता है उसकी लाइफ दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा पाँच साल की होती है। लेकिन ये PVC vinyl flooring जो आप यहाँ देख रहे हैं इसकी लाइफ जो है दस से बारह साल की होती है। और दोस्तों एक और चीज़ आपको बता दूं कि जो ये PVC vinyl flooring होती है ये दो एम एम से लेके साढ़े छः से आठ एम एम तक की आती है। और जो कारपेट होती है, कारपेट की जो थिकनेस होती है वो ज़ीरो पॉइंट सेवन से ज़ीरो पॉइंट एट एम एम की होती है। तो यहाँ पे जो PVC vinyl flooring है वो दोस्तों बहुत ही टिकाऊ है, बहुत अच्छा है। आप इस पे कोई अगर इस पे कलर गिर जाता है, कुछ भी गिर जाता है, दाग धब्बे लग जाते हैं तो आप आसानी से इसे पानी का पोंछा मार के इसे क्लीनिंग कर सकते हैं। और रही बात इसके इंस्टॉलेशन की, तो मैं यहाँ पे बता दूँ, जैसा कि आप देख मैं आपको बताया कि ये जो PVC vinyl flooring होती है तीन पैटर्न में आती है। एक होती है हमारी टाइल के पैटर्न में, यानी कि बारह इंच बाई बारह, यानी एक फीट बाई एक फीट की। तो जो टाइल है, टाइल लगभग मार्केट में आपको चालीस से पचास रुपये फीट मिल जाती है। दोस्तों दूसरा जो पैटर्न आता है वो आता है जैसे यहाँ प्लैंक देख रहे हैं, ये लंबी लंबी जो प्लैंक आपको दिख रही है, ये प्लैंक दोस्तों ये लगभग आपका अठारह इंच का होता है और इसकी चौड़ाई छः इंच की होती है। तो ये जो प्लैंक है, ये प्लैंक आपको जो है मार्केट में लगभग ये भी आपको करीबन पचास से साठ रुपये में मिलता है। तो ये भी थोड़ा सा कॉस्टली पड़ जाता है। लेकिन दोस्तों प्लैंक आप जिस भी पैटर्न के चाहें उस पैटर्न में आप प्लैंक यूज कर सकते हैं, लगा सकते हैं। प्लैंक में हमें फ़ायदा ये होता है कि अगर मान लीजिए किसी सेक्शन में वो सिर्फ कट जाता है या फट जाता है, या वहाँ अगर मान लीजिए कि दाग धब्बे लग जाते हैं, तो सिर्फ एक प्लैंक वहाँ से आप उसको निकाल के फिर दूसरा वहाँ पे लगा सकते हैं। लेकिन यहाँ आप देख रहे हैं कि यहाँ जो रोल है, यानी कि रोल हमने vinyl flooring का रोल यूज किया है। रोल दोस्तों ज़्यादातर इंडस्ट्री या घरों में लगाया जाता है। इंडस्ट्री में अगर ये रोल आप लगवाते हैं तो वहाँ पे ज़्यादातर दुकान में, इंडस्ट्री में इसकी पाँच से छः साल लाइफ होती है। लेकिन अगर आप घर में, वॉशरूम में, किचन में यूज करते हैं तो ये आपका दस से बारह साल आराम से चल जाता है। अब देखो दोस्तों, इसकी इंस्टॉलेशन की बात करें तो सबसे पहले क्या करना है कि आप जैसे यहाँ रोल देख रहे हैं, रोल आपको लेना है। तो रोल लेने से पहले सबसे पहले आप जो जहाँ भी फ़र्श पे आप लगाना चाहते हैं उसकी अच्छे से क्लीनिंग, सफाई कर लेनी है। सफाई करने के बाद आप क्या करना है कि इस रोल को पहले उल्टा करना है। उल्टा करके और एसआर जो आप फेविकॉल का एसआर यहाँ पे देख रहे हैं, ये एसआर आपको पूरे रोल में लगा के उसको 20 मिनट तक सूखने के लिए छोड़ देना है। फिर आपको क्या करना है कि फ़र्श जो है, फ़र्श पे आपको ये एसआर अच्छे से लगा देनी है, लेप उसकी। एसआर लगाने के बाद थोड़ा सा वो 10-15 मिनट सूख जाए, फिर आपको रोल एक साइड से बिछाते जाना है और उसको पेस्टिंग करते जाना है। उसको दबा के एकदम बैठाते जाए ताकि उसमें कोई एयर ना बने, उसमें बबल ना बने, वो एकदम एक बराबर चिकना हो जाए। और यहाँ देख रहे हैं ये स्कार्टिंग भी साइड साइड में ऊपर तक चढ़ाई गई है, तो इस पर भी आपको एसआर लगा के वही एडेसिव और तब आपको ये vinyl flooring चिपका देनी है। तो ये बिल्कुल आसान इंस्टॉलेशन होता है। ये आप ए, जो आपकी लेबर हैं उनसे भी आप करवा सकते हैं। तो दोस्तों ये 20 बाई 15 यानी 300 स्क्वायर फीट का जो कमरा है, इसमें जो ये vinyl flooring किया गया है, इसमें एसआर मतलब केमिकल जो हमारा लगा है करीब तीन से चार लीटर इसमें केमिकल लग गया है एसआर। फिर इसमें जो लेबर है, दो लेबर मेरी लग गई है यहाँ पे सात से आठ सौ रुपये की केमिकल मुझे मिल गया है यहाँ पे करीबन एक हज़ार से बारह सौ रुपये का।
तो जो।
टोटल इसमें मेरा खर्चा लगा है ये सात हज़ार रुपये लगा है तीन सौ स्क्वायर फीट के एरिया में। अगर वहीं आप अगर मान लीजिए दस बाई दस का आपका कमरा है, अगर उसमें आप ये vinyl flooring जो रोल वाली है ये लगाना चाहते हैं तो लेबर, केमिकल और मटेरियल के साथ जो टोटल आपका खर्चा आएगा ये पंद्रह सौ से अठारह सौ रुपये के बीच में आएगा।